जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी से संबंधित। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है। उससे पहले सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप भी डाउनलोड कर लें। यहाँ पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है आपके लिए और यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज करवाई जाती है हिंदी साहित्य की फ्री, ये आपकी सप्ताह में दो दिन। तो इस टेस्ट सीरीज से भी अवश्य जुड़ें। तो self study classes play store से डाउनलोड करिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध का जन्म कहाँ हुआ था, इनका जन्म बताना है। क्वेश्चन नंबर एक है और आपका सही आंसर है इनका जन्म हुआ था निजामाबाद आजमगढ़ में इनका जन्म हुआ था। बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है कि हरिऔध किस युग के कवि हैं, ये आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर दो में। तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है कि हरिऔध किस युग के कवि हैं, तो आपका सही आंसर है द्विवेदी युग के। तो विकल्प नंबर बी आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा, द्विवेदी युग के कवि माने जाते हैं। और हरिऔध का जन्म कहाँ हुआ था, हरिऔध का जन्म कहाँ पर हुआ था ये बताना, सॉरी कब हुआ था ये बताना है। तो इनका जन्म हुआ था कब, तो बिल्कुल सही राइट आंसर बताया है कि विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है, अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, निजामाबाद आजमगढ़ में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चार पूछा है, अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध को किस नाम से जाना जाता है, तो उपन्यास सम्राट, प्रबंध शिरोमणि या फिर कवि सम्राट या काव्य शिरोमणि, तो इनको जाना जाता है कवि सम, कवि सम्राट के नाम से। क्वेश्चन नंबर पाँच है, किस विद्वान ने हरिऔध को आधुनिक काल, आधुनिक काल का सूरदास कहा है, तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा है पाँच, और पाँच का सही आंसर जो होगा वह है विकल्प नंबर एक, यानी कि डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त आपका सही आंसर होगा। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य माना जाता है प्रिय प्रवास, पद्म प्रसून, पारिजात या प्रेम श्रवण, तो आपका सही आंसर है खड़ी बोली। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य माना जाता है तो कौन सा माना जाता है, प्रिय प्रवास, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। हरिऔध जी का कौन सा काव्य पहले ब्रजांगना विलाप के नाम से प्रकाशित हुआ था, तो वह काव्य आपके लिए बताना है प्रिय प्रवास, पारिजात, पद्म प्रसून या फिर प्रेम श्रवण। तो प्रिय प्रवास ये जो है पहले ब्रजांगना विलाप के नाम से प्रकाशित हुआ था, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आठ है, प्रिय प्रवास में कितने सर्ग हैं, सर्ग पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, सर्ग कितने हैं, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है इसमें सत्रह सर्ग हैं, तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नौ क्या पूछा है कि हरिऔध जी को किस काव्य के लिए मंगला प्रसाद पारितोषिक दिया गया था, तो ये आपको बताना है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और शिव प्रसाद, शिव प्रिय प्रवास आपका सही आंसर, प्रिय प्रवास के लिए इनको मंगला प्रसाद पारितोषिक सम्मान दिया गया था, पुरस्कार दिया गया था। और प्रिय प्रवास में मुख्यतः रस है, संयोग, श्रृंगार है, वियोग श्रृंगार है, वीर रस है, शांत रस है। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है इसमें रस की बात करें तो इसमें वियोग श्रृंगार रस माना जाता है, तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। प्रिय प्रवास की किस सर्ग में राधा के विरह का वर्णन मिलता है? प्रथम सर्ग, द्वितीय सर्ग, तृतीय सर्ग या फिर चतुर्थ सर्ग में राधा के विरह का वर्णन मिलता है? तो चतुर्थ सर्ग में मिलता है। प्रिय प्रवास के चतुर्थ सर्ग में राधा के विरह का वर्णन मिलता है, बिल्कुल सही। हरिऔध जी का कौन सा काव्य अपनी काव्यगत विशेषताओं के कारण हिंदी महाकाव्यों में माइल स्टोन माना जाता है? हरि हरिऔध जी का कौन सा काव्य अपनी काव्यगत विशेषताओं के कारण हिंदी महाकाव्यों में माइल स्टोन माना जाता है? तो प्रिय प्रवास, तो विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। हरिऔध जी के इस काव्य में राम और सीता के निर्वासन की कथा कही गई है, कौन से काव्य में कही गई है? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, वैदेही वनवास आपका सही आंसर होगा। वैदेही वनवास में कितने सर्ग हैं? क्वेश्चन नंबर चौदह है और चौदह का सही आंसर आपका होगा सोलह सोलह सर्ग हैं, सत्रह सर्ग हैं, या फिर अगला विकल्प आपका यहाँ पर दिया गया है कि अठारह सर्ग हैं या फिर उन्नीस सर्ग हैं। तो यहाँ पर आपके अठारह सर्ग हैं। वैदेही वनवास में कितने सर्ग हैं? अठारह सर्ग आपका सही आंसर होगा। हरिऔध जी की सर्वप्रथम लिखी गई पुस्तक कौन सी है? ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर है विकल्प नंबर बी, यानी कि वेनिस का वाका वाका आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका सोलह है, हिंदी साहित्य सम्मेलन द्वारा हरिऔध जी को कौन सी उपाधि दी गई थी? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है क्या है राइट आंसर? तो साहित्य वाचस्पति आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो एक है वह आपका सही आंसर है। हरिऔध जी की हरिऔध जी का रीति ग्रंथ कौन सा है? इनका रीति ग्रंथ बताना है क्वेश्चन नंबर सत्रह में, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है हरिऔध जी का रीति ग्रंथ माना जाता है रसकलश, तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सी रचना हरिऔध जी की है बताइए? उद्धव शतक या कुब्जा शतक, कृष्ण शतक, लोकोक्ति शतक। तो कृष्ण शतक जो रचना मानी जाती है यह हरिऔध जी की मानी जाती है, बिल्कुल सही। कबीर कुंडल काव्य किसका है? कबीर कुंडल काव्य माना जाता है, किसका माना जाता है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस है और आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है उन्नीसवा क्वेश्चन का विकल्प नंबर डी हरिऔध आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें यहाँ पर कि प्रिय प्रवास काव्य में नायक नायिका है, तो प्रिय प्रवास काव्य में नायक नायिका कौन है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर बीस का राधा कृष्ण, आपका कृष्ण राधा आपका बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हरिऔध जी का ब्रजभाषा में रचित काव्य कौन सा है ये बताना है। और इससे पहले सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लिया करें, बहुत ही कम लोग वीडियो को लाइक करते हैं। हरिऔध जी का ब्रजभाषा में रचित काव्य पूछा है तो ब्रज भाषा में पूछा है तो रस कलश आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 22 पूछा है हरिऔध जी का रस स्वरूप नायिका भेद एवं ऋतु वर्णन का ग्रंथ कौन सा है? हरिऔध जी का रस स्वरूप नायिका भेद एवं ऋतु वर्णन का ग्रंथ है तो वह ग्रंथ कौन सा है? रस कलश है। तो विकल्प नंबर बी आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, यह किसने लिखा है कि हरिऔध जी की यह सबसे बड़ी विशेषता है कि वे हिंदी के सार्वभौमिक कवि हैं। वे खड़ी बोली, उर्दू के मुहावरे, ब्रजभाषा, कठिन और सरल सब प्रकार की कविता की रचना कर सकते हैं। यह किसने लिखा है? यह लिखा है, किसने लिखा है? तो बिल्कुल सही राइट आंसर होगा आपका विकल्प नंबर बी, यानी कि निराला जी ने यह लिखा है। बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला, पंक्ति के रचयिता कौन माने जाते हैं? ये आपके लिए बताना है, इस पंक्ति के रचनाकार कौन माने जाते हैं। तो बिल्कुल सही चौबीस का आपका सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी, यानी कि हरिऔध जी की पंक्ति मानी जाती है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि कविता करके तुलसी ना लसे, कविता लसीपा तुलसी की कला, पंक्ति के रचयिता हैं। तो इस पंक्ति के रचयिता कौन है? पच्चीस का आंसर बताना है। तो इस पंक्ति के रचयिता भी हरिऔध जी ही माने जाते हैं। विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। हरिऔध जी की रचना चुभते चौपदे और चौके चौपदे की विधा क्या है? निबंध है, कहानी है, काव्य है, उपन्यास है। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस का सही आंसर है ये निबंध माना जाता है। तो विकल्प नंबर आपका ये जो है आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। हरिऔध जी का नाटक कौन सा है ये आपको बताना है। नाटक पूछा है तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर है सत्ताईस का नाटक में हो जाएगा प्रद्युम्न विजय आपका सही आंसर होगा। प्रिय प्रवास महाकाव्य का रचना काल पूछा है, देखिए इनका प्रिय प्रवासी महाकाव्य माना जाता है और इसका रचना काल पूछा है तो इसका रचना काल माना जाता है उन्नीस सौ चौदह ईस्वी। बिल्कुल सही। वैदेही वनवास का रचना काल क्या माना जाता है? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर है उनतीस और उनतीस का सही आंसर है 1940 आपका राइट आंसर होगा वैदेही वनवास का रचना काल। इनमें से कौन सी रचना हरिऔध की है? तो ये आपके लिए बताना है, प्रेम फुलवारी है, प्रेम मालिका है, प्रेम प्रपंच है, प्रेम माधुरी है। तो इनकी रचना पूछा है कौन सी है, तो आपका राइट आंसर है प्रेम प्रपंच आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, ठेठ हिंदी का ठाट रचना की विधा क्या है? निबंध है, कविता है, नाटक है, उपन्यास है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ठेठ हिंदी का ठाट ये माना जाता है उपन्यास। ठेठ हिंदी, ठेठ हिंदी का ठाट उपन्यास का रचना काल यहाँ पर बताना है, इसका रचना काल क्या माना जाता है?
तो क्वेश्चन नंबर बत्तीस का सही आंसर है, इसका रचना काल माना जाता है अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी। बिल्कुल सही। अधखिला उपन्यास का रचना काल क्या माना जाता है? अधखिला उपन्यास है, ये याद रखिए महत्वपूर्ण उपन्यास है और इसका जो रचना काल माना जाता है इन दो विकल्प में से ही आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, अधखिला उपन्यास का रचना काल उन्नीस सौ सात ईस्वी माना जाता है। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर चौंतीस, दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला, पंक्ति हरिऔध के किस काव्य से ली गई है? प्रिय प्रवास से, पारिजात से या पद्म प्रसून से या प्रेम श्रवण से? तो ये प्रिय प्रवास से ली गई है। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर पूछा है कि कबीर वचनावली किसकी रचना मानी जाती है? शमशीर बहादुर सिंह, रघुवीर सहाय, मुक्तिबोध, हरिऔध। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस का आपका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर कबीर वचनावली पूछा है तो ये हरिऔध जी की रचना मानी जाती है। बिल्कुल सही, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और यहाँ पर पूछा है इनमें से कौन सी आलोचना हरिऔध की है? साहित्य सीकर, साहित्य संदर्भ, साहित्य देवता, साहित्य कोश। आलोचना है हरिऔध जी की कौन सी है? तो साहित्य संदर्भ विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। हरिऔध की इन रचनाओं का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम बताना है, किस विकल्प में है, वह विकल्प का आप चयन कीजिए। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सैंतीस है और बिल्कुल सही राइट आंसर है सैंतीस का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सही आंसर होगा। प्रिय प्रवास, चुभते चौबदे और वैदेही वनवास आपका सही आंसर होगा। हरिऔध सतसई का रचना काल बताना है क्वेश्चन नंबर अड़तीस में, इसका रचना काल क्या है हरिऔध सतसई का? क्वेश्चन नंबर अड़तीस है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका कि उन्नीस सौ चालीस हरिऔध सतसई का रचना काल माना जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि प्रिय प्रीति वह मेरा प्रेण, प्रिय प्रीति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधि डूबी का सहारा कहाँ है, उपरोक्त पद की रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर उनतालीस का आंसर बताना है। तो प्रिय प्रीति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधि डूबी का सहारा कहाँ है, ये हरिऔध जी की जो है उपरोक्त पद हरिऔध जी का माना जाता है। बिल्कुल सही। हरिऔध का निधन कब हुआ ये बताना, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इनका निधन कब हुआ ये पूछा गया है। तो बिल्कुल सही राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा कि इनका निधन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हरिऔध जी का निधन हुआ था। बिल्कुल सही। और इनका जन्म अगर पूछा जाए तो जन्म अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। जन्म कहाँ पर हुआ था हरिऔध जी का? तो निजामाबाद आजमगढ़ में, आजमगढ़ में इनका जो है जन्म हुआ था। तो ये भी आपके लिए याद रखना है, आजमगढ़ में इनका जन्म हुआ था। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया।
अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध इनका पूरा नाम है। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखिए हरिऔध जी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और self study classes app download करिए, आप यहाँ पर जो है आप हिंदी साहित्य की अच्छी बेहतरीन तरीके से यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स है और यहाँ पर आपको हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज भी उपलब्ध है। तो आप जो जो सा भी कोर्स यहाँ पर खरीदना चाहते हैं, परचेस करना चाहते हैं, कोर्स परचेस कर सकते हैं। अभी ऑफर भी चल रहा है आपके लिए यहाँ पर। तो self study classes app download करें। 2020 टेस्ट सीरीज भी यहाँ पर फ्री होती है। ये टेस्ट सीरीज सप्ताह में 2 दिन, तो इस टेस्ट सीरीज से भी अवश्य जुड़ें। तो self study classes app download करें और अपनी तैयारी में लग जाएं। और ये सरसा पब्लिकेशन की बुक है कविमाला वस्तुनिष्ठ प्रश्न की। तो इस प्रकार आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।